सर नियू काईट्स की डिलिवरी परसो तक हो जाएगा सर हमें आप ऑनलाइन टूटियो रिल्स के साथ भी टायप करना चाहिए इसे हमारे स्टूडिंस को हेल्प मिलेगी आज जोगिंदर जरूर करना चाहिए पर फिर फीस भी तो बढ़ानी पड़ेगी सर फीस बढ़ाने के बज़े हम बैचिस बढ़ा सकते हैं क्लासिस बढ़ेंगे तो स्टूडिंस बढ़ेंगे तो रिकवर हो जाएगा इस बैच के खतम होने से पहले हम नया बैच शुरू नहीं कर सकते हैं और फिर क्लासेस बढ़ाने के बाद भी तो फीज बढ़ानी पड़ेगी ना, वरना कोई मतलब नहीं है, देखो, हम इन स्टुनेंट्स को बैंक एक्जाम के लिए तयार करते हैं, जिससे ये जॉब लेके सारी जिंदगी पैसा कमाते हैं, इसलिए थोड़ी एक्स्ट्रा बढ़ा ही रहे हैं, तो स्टाफ के सालेरी भी बढ़ा दीजे, चलो भी चलते हैं, लेट हो रहा है, यह सर, पीता, जी से, तुम साथ चल रही हो या बाद भी लॉक कर क्या होगी? नहीं सर, चल रही हूँ, बस हो क्या हूँ मेरा सैंपल पेपर डाउलोड कर लिए और बाकी कल करो लिए? उस सैंपल पेपर के साथ अगर बैंग इंटर्व्यू तो वो भी मेल कर देना है, चेकिए, थे लो कल देना है, यह सर, गुद नाइट सार आप लो को छाख नो का चाहिए? चाहिए क्या तुम लोगों को चाहिए? आप लोगों को वहां यहां जो बताओ क्या जाए छाग चाहता है आप मेरी बात आपको क्या चाहिए आप बात तो प्रिखे अगर थे आप यहां आपको फिनों को भेर कर देंगे तोई दोनों का अंदर लिगे का चाहा है यह जाए जाए इसको पमगिए बारी बारे जड़ बंगिसको को अरे जड़े इसको आरे जड़ कीरा थे अर्फिर आस बिंगे बेत क्राइबर तो क fen logr को अरे जड़ा है? और कीरा फिर ढम फस्टर्णी था आघ मतगवा आड़ाली आड़ बस्टका लाग्नर कि अ जड़े है कर दो कर दो कर दो मा आप खाना खालो वेभव का फोन नहीं लग रहा है साड़े नौ बज गया अब तक तो वेभव को आजाना चाहिए था कहा रह गया होगा बता नहीं मा आप ट्राय तो करें हो लेकिन फोन लगनी रहा है शेट जोगिंदर के साथ कहीं गये होंगे नेटवर्क इशू होगा दस मिनट और इंतिजार कर लेते कहा है आप वेभव मैं और मा आपका खाने पर इंतिजार कर रहे हैं कहा है पर बारत को बोड़कर दो कि अब है. आरती जोशी वैभव जोशी की पत्नी जो एवी स्टडी सेंटर का ओनर और डिरेक्टर था उसे ढूंदते हुए स्टडी सेंटर आती है जहां उसे अंदेशा होता है कि शायद कुछ गलत हुआ है आरती घर वापिस जाकर सेंटर के में गेट की डुबलिकेट चावी लेकर वापिस आती है और दरवाजा खोलती है स्टडी सेंटर के अंदर जिन हालात से उसका सामना होने वाला था वो बेहत चौकाने वाले थे वेभव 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 वह वेभवा कुई कीता कीता कुई कुई वेबफ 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 का है? पतानी माम, उनों में बांधा और बाहर से खुंडी लगा के चले गए क्या? आर्ती माम, मुझे लगता है वेबफ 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 और को दूसरे वेले क्लास्टरूम में ले गए होगे यह सब किसने किया? मैम, वो तीन लोग थे थे तीनों के पास गंस थे हम सेंटर से निकल ही रहे थे कि अचानक वो लोग जबरस थी हम थीनों का अंदर ले थे उनमें से दो लोगों ने मुझे और गीता को क्लास्रूम बन में बंदा और वो तीसरे आज में बंद करके बाहर से कड़ी लगा कर चले गए वो तीन थे उनमें से दो हमें क्लास्रूम में लेकर गए और बंदिया उसके बाद वो तीसरे आज में भी वहाँ आया था तुम्हें उन तीनों के शकले हाद है शकल दिखी ही ने उन तीनों का चेहरा कपड़ों से टका हुआ था वैभफ कहा है कहा लेगे वो लो को नी अरती मैम हमें नहीं पता वैभफ सर का है किता तुम्हें साथ कोई सेक्शोल असॉल्ट कोई जोर्जब बर्दस्तिक युनोंने पर जब वो तीसरा अदमी अंदर आया मुझे लगा शायद कुछ होगा फिर ऐसा कुछ नहीं हो हमारे लास्ट बैच की क्लास साड़े साथ बजे खतम हुई थी वैभफ सर और मैं बैच और क्लासे को लेकर कुछ नए अडिशनल मटीरियल के बारे मैं बात कर रहे थी सर मैंने भी अपनी लास्ट क्लास खतम की और फिर हम तीनों घर जाने के लिए निकले गीता जोगंदर आप दुने आपर पढ़ाते हैं यह सर फिर क्या हुआ फिर वैभफ सर और गीता कार की तरफ गए और भाहर निकल कर गेट फूल लेगिया और सर जैसे ही मैंने गेट खोला और टर्न किया तभी अचनक से वो तीनों हाथ में गन लिए चैरा ड़के हुए औ हमें गांट पॉंट पर जबरदस्ती सिर अंदर की तरफ लेगे और सर उन्हों ने जबरदस्ती वैभफ सर से से सेंटर का लॉक खरबाया सर वो लोग हमें यहां से क्लास्रूम की तरफ लेकर गए तेनों में से एक आदमी जो बाकी दोनों को ओडर दे रहा था उसने उन द जी फॉन तो बैदाफ का है? आर्ती जी आपके कोचिं सेंटर में कहीं CCTV लगा है? नहीं सेर आर्ती बेटा कौन है ये लोग? और क्या जाते हैं? और वेबव को क्यो लेके गाए है? और कहां लेके गाए है? कुछ समझ में नहीं आ रहा है बादी यहां क्या हुआ है? पार्ती जी हमें वेबव का एक फोडो चाहिए हम बता लगाते हैं सर मैंने पूरा सेंटर देख लिए कहीं पर व आस-पास के एरी और मार्केट में पता करो, कहीं सीसीटी भी है क्या? शार सब अर्ती जी आपकी नजर में कोई ऐसा है जो वेबव को नुक्सान पजाना चाहिए गाए अर्ती जी हमने जोगेंदर और गीता से तीन बर पूस्ताश की, उनके बयान से यही सामने आया है, कि तीनों नकाब पोश आपके पती वेबव जोशी के लिए आये थे, लेकिन क्यों? वो लोग मेरे पती वेबव कोई क्यों ले गए? सर वेबव की किसी से क्या दुश्मनी हो सकती है, पांच साल से कोचिंग क्लासे चला रहा है, पढ़ाने का काम करता है, बिल्कुल सीधी पूरी प्लेणिंगी में, कुछ तो टेड़ा हुआ होगा, जो गयरा अगस्त की रात को तीन बंदूग तवारी, बंदूग की नोक पर उने उठा कर लेगे, उनका मोबाईल पीछे छोड़ो, इतनी प्लैनिंग के बीचे, कोई तो बजा हो, सर मुझे तो कुछ नहीं पता आरती, उन्होंने तुम्हें कुछ बताया था, नहीं भाया, मुझे उन्होंने कुछ नहीं बताया था, और आरती जी कुछ तो है, क्योंकि जो तीन लोग आये थी, वो ऐसी नहीं है, वो पूरी प्लैनिंग के साथ आये थी, प्लीज आप लोग मेरे पती को डूगिए, बि कोशिश करेंगे, पर वैभव को कौन किटनेप करेगा, और क्यों, वैभव को कभी किसे से कोई तंकी मिली, कोई दुश्मनी या फिर को जगडा, नहीं, वैभव ने ऐसा मुझे कुछ नहीं बताया, पारवती जी, पिशोर जी, आप तो उसके बहन और जीजा है, क्या आसपास का एरिया, पूरा मार्केट छान मारा, यहां कहीं भी CCTV नहीं मिला, और यहां कोई ATM भी नहीं है कि उसके CCTV से हमें कुछ मिल जाता हूँ, पहली बार आरती दस पैंतालिस, पहुने ग्यारा बज़े सेंटर पर आई, फिर चाबी लेकर ग्यारा बज़े दोबार आई, तो मतलब वो 11 बज़े से पहले ही वेबोग को लेके होंगे, आसपास के लोगों से दुकान दार से पता किये, सर मैंने मार्केट के लबख सभी दुकान वालों को वेबोग की फोटो देखाई, सबका यही कहना है कि किसी ने कोई खास ध्यान नहीं दिया, 19 बज़े तक लब लेकिन जुगिंदर और गीता को बिना नुकसान पहुंचाए, सिर्फ वैभव जोशी को साथ लेकर फरार हो गए, यह घटना क्या वाकई किड्नापिंग की थी, या सिर्फ वैभव जोशी को चोट पहुंचाने की एक सोची समझी साधिश, अर्वेन, पांच साल पहले जब यह कोचिंग सेंटर खुला था, आप तब से यहां पर काम कर रहें? जी, तब तब सब को जानते होंगे, सेंटर को, सेंटर के लोगों को. जी सर, बैं यहां पर सब से ब्रहा होता है. तब तब ये भी जानते होंगे, कि जो कुछ भी हुआ है, वो अचानक नहीं हो सकता है। मैं भी कुछ ऐसे ही सूच रहाता है। ऐसा कुछ मतलब? मतलब सर, मैं और जोगिंदर भी यही बात कर रहे हैं, कि उन लोगों ने वहावव सर को भी क्यों चुना है। साथ में जोगिंदर और गीता भी तो थे। पर हम वैवव की मा में नाक्षी जी और उनकी बीवी आर दी, दोनों के मोबाइल के साथ साथ लाइन लाइन भी टैप कर रहे हैं। अब ही तक फिरोथी का कोई कॉल नहीं है, कि एक एंडापिंग पैसो के लिए तो नहीं हुई, माजरा कुछ और हो आपको क्या लगता है। मुझे भी ऐसे लगा था जब मैंने जोगिंदर से बात की थी। अरविंद एक सेक्मिंद के लिए तो लगा कि वह लोग मुझे मार देंगे। और ठीस तरह से वो गीता को देख रहे थे, थाका कि बहुत गलत होने वाला है। वो तीन लोग आये और सिरुफ वैबसर को ले रहे हैं। तुम दोनों को कुछ नहीं किया। एसी है छोड़ देख तो आपको जोगिंदर को क्या लगता है। कौन कर सकता है। किसी पर शक्तुप। अच्छी वो गीता और गीता और वैबसर का दोनों का अफेर है। ये सर। मैंने कुछ देखा है। सर अच्छी आरविंद को भी उनके अफेर के बारे में पता है। इसलिए हमें ऐसे लगा कि इस तरह से तीन लोग आए और सरी वैबसर को ठागर ले गए। इस अब नाटक था फरजी था असली मुकसद कुछ और है। वैबव ने किड्नैपिंग का इसरा ड्रामा अपने किसी मकसद में कामयाव होने क्लिक किया। और साथ में कीता विशामिल हूँ। पता है नहीं सर। मैं तो आपको बता रहा हूँ जो वैबसर और गीता की बीच में चल रहा है। पसर, इमानदारी से बोलूँ तो ये बात कुछ हजम नहीं हुए। कि एक को उठाके लेगा और दो को सही सला में छोड़ दिया। हम याबव और गीता के कॉल रिकॉर्स देख रहे हैं। कि 99.9% बोल सकता हूँ कि गर्मी नकली होंगी। अपने थोरी लगाना बन कर उसमान और जो बोला है वो पता कर। कि क्या ऐसाब कुछ कोई ड्रामा था और इस ड्रामा को खेलने के लिए क्या किसी हिस्ट्री शेटर को हर किया गया था। कर दो दिन हो गया मेरे पती को गायब होई। और आप लोगों उने ढूंडने के बज़ा है मुझे ये बता रहे हैं। कि उनका गीता के साथ अफैर चल रहा था इसलिए उन्होंने खुद को किड्नाप करवाने का नाटक किया। अर्ति जी हम ये नहीं कह रहे हैं कि ऐसा ही हुआ है। लेकिन जो हुआ है उस पर यकिन नहीं कहा जा सकता। अभी तक फिरोती का कोई कौन नहीं है। तो वैभव को अपने साथ क्यों ने कर गए। सर ये पता लगाने का काम आप लोगों का है। आप लोगों ने ढूंड नहीं पारे हैं इसलिए कहानी बना रहे है। आपको इन बातों पर विश्वास हो रहा होगा लेकिन मुझे नहीं है। मेरी और वैभव की शादी को 6 साल हो चुके। वो इंस्टिट्यूट हमारा सपना है। हमने मिलकर शुरू किया था। और रही बात अफैर की तो वैभव ऐसे इंसान ही नहीं। और अगर ऐसा है भी तो यह सब को छोड़ चाड़ कर कहीं क्यों जाएंगे। आर्थी जी हम किसी नतीजे पर नहीं पहुंच रहे हैं। हम सिर्फ इतना कहा रहे हैं कि ऐसा भी हो हो सकता है। हमने वैभव की तस्वीर वारा नसी के सभी पुलिस सेशन में विजवा दी है। पुलिस अपना काम कर रही है। हम 11 अगास्त की सारी सिसिटी फटेश कंगाल लें। उन्होंने गीता और जगेंदर को वहीं चोड़ा और आपके पती वैभव जोशी को साथ में लेगा। अब खुश सोची और बताईए उन तीन लोगों ने ऐसा क्यों किया। गीता वैभव जोशी का है। मुझे कैसे पता होगा वोखा है। और आप पीम मुझ से क्यों कुछ रहे हैं। नहीं नाटक बंद करो संथी। क्योंकि हमें पता चल चुका कि तुम्हारा और वैभव का अफैर चल रहा है। हम मेरा और वैभव सर का अफैर चल रहा है। पर इसका मतलब यह तो नहीं ना कि मैंने उनके किटनापिंग करवाई है। अगर तुमने नहीं करवाई तो फिर किस ने करवाई। वैभव ने। वो अपनी किटनापिंग खुद क्यों करवाएगा। अरे माना हम रिलेशन्शिप में हैं। यह पुलिस क्या अनाप्शना पोल रही है। उनका कहना है कि वैभव और गीता का अफैर चल रहा है। जबकि मैं जानती हूँ ऐसा कुछ भी नहीं है। आर्ती तुम्हें कोचिंग क्लासे से ब्रेक लिये हुए पूरा एक साल हो चुक है। तो? तो क्या हुआ? वैभव मेरा बेटा है। मैं उसे अच्छी तरह जानती हूँ। माजी, अर्ती, हम सब जानते हैं के वैभव कैसे। मगर उस गीता ने पुलिस के सामने बयान दिया है। कि उसका वैभव के साथ में अफैर चल रहा है। ये गीता वीता जो कोई भी हो ना। जूट भी तो बोल सकती है। मगर माजी, अगर किसी औरत का किसी शादी शुदा मर्द के साथ नाम जुडता है। और वो बात सच भी हो, तो भी औरत मानती नहीं है। जुटला देती है। लेकिन यहा तो इल्टा ही हो गया है। गीता सीना ठोक कर कह रही है। कि उसका और वैभव भाई साब का अफैर है। ठीके, उसने मान लिया। मैंने भी मान लिया। कि गीता और वैभव का अफैर चल रहा है। लेकिन इससे ये कैसे थाबित होते हैं कि मुझे छोड़कर गीता के साथ जाने के लिए उन्होंने खुद को किड्नैप कर वा लिया क्यों? अब भी आप यही कहेंगे कि आपको नहीं पता वैभाव कहा है हाँ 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 और कैसे कहूं, कितनी बाहर कहूं आपसे हम सर्फ कहें नहीं रही हूं पचे सच में नहीं पता वैभाव सर कहा है ठीक है, अभी आप जा सको लेकिन सिर्फ यहास दारामेश से बाहर ले क्यूकि आप तो आपको पता है न कि हमें पता है कि आपके और वैभव के बीच में क्या चाहिए फिर चार दिन होगे गीता और वैभव के कॉल रिकॉर्ड चाहिए लेकिन ऐसा कुछ नहीं मिला जिससे लगे कि ये दोनों ऐसे क्यों प्लानिंग कर रहे थे देखा जाये तो आर्तिक पांट तो सही है इस तरह खुद को गर्णाइप करवा के वैभव को क्या हासिल हो उसके बैंक अकाउंट तक आर्तिक साथ जॉइन में एक पैसा इधर से इधर नहीं हुआ बात तो सही है सर वैभव ऐसा क्यों कर रहे है पूचिंग लासे खुलना उ कुछ तुम बता तुम बोल काम रहे हैं मैं वह हूँ जिसका कोई चेहरा नहीं उन लाखों कड़ोरों में से एक पेरोजगार एक नौकरी पाने के लिए दर्दर ठोकरे खा रहा है यह बता कि मुझसे क्या चाहते हैं एक साल के कोचिंग की फेस साथ हजार उप चालीस हजा जब कोई बिना रोजगार भूका मरता है ना पूरे एक लाख रुपे भरके तब उसकी परेशानी किसी को नहीं दिखती उसकी समस्या उसकी महनत पर अब मैं निक्षिन थूं क्योंकि अब आपके पास भी एक परेशानी है यह जानने की कि जिसने मुझे परेशान किया उस अब कौन से नहीं कुतिलाई है सगीता से पहले एक और लेडी टीचर थी कोचिंग क्लास दो साल पहले एवी स्टडी सेंटर में पढ़ाती थी पक्का ललेत ये महीना जाने दो अगले महीने तुम्हारी सैलरी बढ़ाने के बारे में पक्का बात करते हैं देखते हैं इसलर थांक यू वैबफ सर्व मेरी कुछ समझ मैंने या रहा तुम क्या बोल रहा मैं बस यह जानना चाहते हूं कि तुम्हारे और ललीदा के बीच क्या चल रहा है क्या चल रहा है मैं यह वैबफ सर्वेट यह क्या है अभी तीन महने पहले ही तुमने 25% की हाइक दी थी न उसे सेलरी में और 50% देना चाहते हो क्यों? क्योंकि वो डिजर्व करती है अच्छी टीचर है, महनती है मैं तो सोच रहा हूं एक बैच और बढ़ा दू वो सुबह क्लास देने को तयार है और हमारे पाँ स्टुडेंट्स भी है हाँ मॉर्णिंग का बैच होगा तो तुम्हें भी जल्दी जाना पड़ेगा न बैच का बैच चलेगा और साइड बा साइड तुमारी एश भी है न आरती तुम वैभफ तुम अच्छी तरह से जानते हो कि मैं एक सक्सेसफुल बैंकर रह चुकी हूँ बिजनस और उसकी बारी किया न अच्छी तरह से पकड़ लेती हूँ और मुझे नजर आ रहा है कि मेरा बिजनस और मेरी परसनल लाइफ न दोनों कहां जा रहे है तुम गलत सोच रही है ने और ललीता के बीच में ऐसा कुछ नहीं चल रहा है कुछ ने चल रहा न है ठीक है तो कल जाक लेजना सामने सामने पूछ लेती है कि तुम दोनों के बीच क्या है और क्या नहीं जहां एक तरफ गीता के साथ वैभव का अफेर इस किड्नैपिंग के पीछे की वज़े दिखाई दे रहा था वहीं दूसरी तरफ सामने आया एक अग्यात फोन कॉल जिसमें नौकरी देने का ज्छासा देकर पैसे लेने की बाद भी सामने आई फिर अचानक ललिता नाम की महिला का खुलासा हुआ ललिता दो साल पहले एवी स्टडी सेंटर में पढ़ाती थी जिसका वैभव के साथ अवयत संबन था क्या वैभव के अगवा होने के पीछे इन तीन कारणों में से कोई एक कारण था या वज़े कुछ औरी थी पहकीकात के दौरान इस केस में अभी पुलिस के सामने कई चौकाने वाले साचाने बाकी थे पहले गीता अब ललिता योगेंदर शर्मा अरुन कर्शिप वैभव जोशी के बारे में और क्या बताना बाकी है अब सब कुछ एक साथ बताओगे या पी किस्तों में बताओगे नई सर वहमें बात में लगा कि वैभव सर के कारण खुद की किन्डापी क्यों करेंगे इसे उने क्या मिलेगा बल्कि जो है वो भी चला जाएगा सब फिर एदाया कि तो साथ पहले जब वैभव सर का ललीता के साथ रिलेशन था तब आर्ती में भी या काम करती थी और जब आर्ती में को इन दोनों के बारे में पता चला तो उन्होंने तमाशे किया और बहुत बेज़ेती करके ललीता को को पोचिंग से निकाल दिया था चला रिजिगनेशन दे और निकल जाए यहांसे तुबारान अपनी शकल मत दिखाना मुझे आर्ती पहले लेकिन मेरी बात तो सुनो लेकिन वेकिन कुछ नहीं क्या बात सुनो तेरी अपनी नटंगी की दुकानदारी उठा और दफा हो जाए यहांसे अगर मैं जाने से मन तेरी तरह हर किसी का पैसा देख करना मूनी मारते फिर त्याम लोग निकल जाए यहांसे और नहीं तेरे बाल खेच कर खसिटते वे तुझे धक्ये मार कर निकालों कि यहांसे और सर फिर हमें लगा कि अगर वैववसर को सच में किसे ने किडनाइब किया है तो वो कौन हो स जकाले त्यें तुमको सबूत जाहिए तर सबूत ने बसकंफर्म कर्यों कि काम हुआ या ने तुमने उसे किकाने लगा दिया आ लगा दिया अग्का तुमनी काम किसी और पर नहीं छुड़ा नहीं मैंने खुट किया है तुम को आम पर वरोसा नहीं जोड़िए पर काम बुरी खबर है, जालाबाद के आजाद नगर पुलिस्टेशन एरिया में एक डेड बॉड़ी मेली, अलो डेड बॉड़ी, तया पुचर्शिक ही है, जी सर, मतलब यह जूटा के इंडापिंग का नाटिक नहीं थे, जोगंदर और गीता की तरह, इसके भी हाथ हर्मू बना गया थे, ये सर, सर, आजाद नगर पुलिस्टेशन हमें बॉड़ी हांड ओवर कर रही है, विक्तिम के मौत हुए, बहतर गंटे से ज्यादा का समय भीच चु कर दिया गया हूँ, असी बाल है, जाकु जासी तेज जार चीज से 14 वार किये गए, जिस कंड़नेपिंग का हम फेक समझ रहे थे, वो रियल निखली, वो लोग वैबब के उठा के लेके गए, उसका माटर कर दो, 14 वार किये गया, इतनी बेरहमी से, इस बेरहमी के कोई तो वजा होगी, अगर उनों नों से मारना ही था, तो कोचिंग सेंटर में कुई नहीं हूँ, इन घंटे का रास्ता क्या कर दो, अलावाद को लेगा, नहीं, वैबब उट, वैबब जोशी मिसिंग केस, अब वैबब जोशी मर्डर केस बन चुका था, और ये बात भी साफ हो चुकी थी कि उन तीनों नकाब पोशों का निशाना सिर्फ और सिर्फ वैभव था हत्यारे वैभव को अगवा कर कतल करने के मकसद से ही आये थी लेकिन इस जुर्म को अंजाम देने वाले अपराधी से पुलिस की इंवेस्टिगेटिंग टीम ना सिर्फ अंजान थी बलकि कोसों दूर थी वैभव जोशी की जिन्दगी से जुड़े कई और पक्ष अब फुलिस के सामने आने वाले थी ललीता पांडे? जी मैं ही हूँ ललीता पांडे अगर आप ललीता पांडे हैं तो फिर आपको ये भी मालू हुआ होगा कि वैभव जोशी का मुर्डर हुआ है नहीं अभी आप ही से पता चला बुरा लगा सुनकर अच्छा हमने सुना है कि एक टाइम था जब आप दोनों काफी करीब थी सही सुना है आपने थी सर एक्चुली ये बात यां सब को पता है कि नौकरी की गरेंटी के लिए कुछ केंडिडेट एक्ष्र पैसे दिया करते थे पर हाँ ये है कि सब के साथ ऐसा नहीं होता था ये सर क्योंकि मुझसे भी वेभॉसर ने कभी कोई ऐसी बात नहीं कही और नहीं कभी फीस के अलावा कोई पैसे दिये हाँ मैंने भी नहीं दिये सर और ऐसी कोई बात भी नहीं होई थी तो फिर किसके साथ होता था सर मैंने बोला थो कि सिर्फ इधर उदर से सुना है परस्नली मैं किसी को नहीं जानता और ये भी यकीन से नहीं कह सकता कि किसी ने पैसे दिये भी है यह ने सर, सर मुझे कुछ बताना था आपको मैं तुमारी शकल देखते हैं समझिया सर मैंने उन्हें पैसे दिये थे सर अब मेरे पैसे, मेरी नौकरी का क्या होगा सर निखिल बता रहा था कि वैवफ जोशी ने और भी स्टूटट से पैसे लिये थे बता सकतो किस-किस से लिये थे सर पैसे तो बहुत लोगों ने दिया होगा किस-किस ने दिये ये नहीं मालुम सर पर जिज दिन वैवफ सर किडनाप हुए थे कि उस दिन मुझे एक पुराने स्टुडंट मिला था मुझे स्कॉचिंग सेंटर में तुम एवी स्टडी सेंटर में हो हां नौकरी के गैलेंडी के लिए पैसे दिये हो दिये हो तभी तने परेशान दिख रहे हो उनके गायब होने से आपको कैसे मालूम कि मैंने पैसे दिये हुए तुम अखेरे नियो जिसे नौकरी का जासा डालकर ये कमीना पैसा लिया है है ऐसा मत बोलो भाई मैंने पूरे पचास हजारों फैदिये चाली से पचास कर डाला है पचास हजार तो डूब दे ना नौकरी में लेगी और ना पैसा क्या पता चाहद वैवब जोशी भी कभी ना मिले उसने का था कि वैवब जोशी नहीं मिलेगा हां सर कुछ ऐसा ही बोला था उसे कौन था ये लड़का कौन था ये तो नहीं मालूम सर ना मैंने उसे नाम पूछा ना उसने बताया कुछ इसी कोजिंग प्लास में आता था मैंने उसे देखा तो नहीं कभी पर कभी तो आया होगा ना सर अभी तो उसको मालूम है कि वैवब जोशी नौकरी की गैरेंटी के लिए पैसे लेते हूँ इलेप आज से लेकर पिछले पान साल तक एवी कोजिंग सेंटर के जितने भी स्टूडेंट्स हैं सब की डिटेल निकल वाता हूं वहां पता चल जाएगा कि लड़का कौन था जो योगेश से मिलाता हूं तब तक मैं आर्ती से मिलता हूं अगर वैवब जोशी नौकरी द सही काटा फैका ना अब वो अपने आप रास्ता दोलते रहेंगे अब अब एक्टिंग क्या करें तुम्हा जावर तस देख दो हां आए सीधा सीधा मेरा ना मागे करना ज़रूरी था कि सामझो जरा तुमारी बात मेख लिए तब तो ललिता तक गई अलकिन मैं ललिता नहीं हूं नहीं मैं चाहते हूं जैसा उसके साथ हुआ वैसा मेरे साथ में मैं सबके सामने तमाशा बन गई थी. और मेरे और आरती की भीस में जो भी हुआ, उसमें भी मेरा ही तमाशा बना. और सबसे बरकल वैभव, उसने भी हमारे ड़ीलेशन को तमाशा बना कर रख दिया था. वयभव ने आपके प्यार का तमाशा बनाया तो आपने बदला ले लिया जान से मार दिया बदला, दो साल बाद बदला लेकर मुझे क्या मिलेगा मैंने जो खोया है वो वापस कभी नहीं आ सकता प्यार करती थी मैं वयभव से शादी करना चाहती थी उससे अगर तुम आर्थी को छोड़ दो के तो उसकी सारी बत्तमीजियों का जवाब मिल जाएगा उसे. निकाल बार करो आर्थी को, प्लीज वेपव. वेपव हम साथ में मिलके अपनी एक नई कोचिंग क्लासिस शुरू कर सकते हैं. डिवोर्स दे दो आर्थी को. यह जगा मेरे अकेले की नहीं है. उसका भी हिस्सा है इसमें. और सिर्फ उसका नहीं उसके भाई का भी हिस्सा है. उसे डिवोर्स दे दूँगा तो मैं बरबाद हो जाऊँगा. मैं उस कमीनी ललीदा को ना ख्लासिस से निकाल रही हूँ. अगर तुमने उसे वापस रखने के लिए कोई भी गेम खेला ना बैपो. सच में मैं भाई से बोल दूँगी कि अपने शेर वापस ले ले. यह तुम यह भी मत बूलो. तुम्हारा समना जिसकी वज़े से पुरा हुआ है ना, तो वज़े भी मैं हूँ. मैंने पे अपनी सारी जूल्री, अपनी सारी मेरत की कमारी है, सब कुछ लगा दिया, इस जगा को करिदने के लिए. ललीता को मैं निकाल लोई, और उसे वापस रखने के लिए, अगर कोई भी चाल चली ना दूंदे, तो इस चितना भी कुछ है ना, सब छीन लोगे, बरपाफ कर दूंगी तो है. तुम तो बहुती घटिया अदमी निकले, कायर कि समके, प्यार नाम की कोई चीज नहीं है तुमे, प्यार तो क्या तुमारे अंदर विलपावर तब नहीं है, कि तुम अपने भरो से, अपने दम पर मेरे साथ अपनी एक नई कोचिंग क्लासिस खड़ी कर सको, तुमें जो समझना समझो, लेकिन अच्छा यह है कि तुम चली जाओ यहां से, मैंने इतनी महिनत के साथ इसाथ कुछ खड़ा किया है, मैं इसे खो नहीं सकता, नहीं छोड़ सकता इसे, तब सच में मेरा मन किया कि मैं मार दू, उसे भी और उस आरती को, वैभव तो मर चुका है, अब किस की बारी है, आरती की, अब तो आप आरती की बारे में भी इतनी चानबीन करेंगे न, इतनी मेरे बारे में की है, ललिता हमें आदत है, लोगों को एक दूसरे पर इल्जाम लगाते हैं, देखने सुनने की, इल्जाम नहीं लगा रही हूं, सीरिसली पूछ रही हूं, आ कि योगिष तुम्हें वाक्यमों के मिला था यह पर तुम जूड़ बोला था सर्म मतलब सर्म जोगिंदर शर्मा और अर्विन कश्यप दोनों से बात कि और दोनों टीचर्स काया है कि वैभव अलग से बुला का स्टुडेंट से जॉब के नाम पर पैसे नहीं ले सकता सर अगर आपको ऐसा लगता है तो आपको हमारे पास आकर पूछना ही नीचे यह था यह नौकरिक नाम पर पैसे काता था बस इसी में जोड़ लें सरा अब वैभव की पत्नी आर्थी को खंगा है मैं भी थोड़ा डीप में जाता हूं पता नहीं क्यों मुझे ऐसा लगता है कि यह मैटर आर्थी से गनेक्टिए है तर ललिता भी यही तुक्का लगा रही थी इसे के कॉल रिकॉर्ड से कुछ नहीं मिला एक भी नंबर ऐसा नहीं मिला इससे लगए गड़बर हुई नई सर लेकिन वैभव के कॉल रिकॉर्ड से इतना पता चला है कि वो अपनी कोचिंग सेंटर की कई लड़कियों के साथ टच में था और जब मैंने उन सभी लड़क जो से बात की तो सब का यही कहना है कि वो सब क्लासेस और पेपर्स के बारे में बात्चीत करते हैं शादी शुद आओकर दो साल पहले तक लड़ीता साइफेयर तो लड़ीता के जाने के बाद छे मेने पहले यह जीता आई रिसके साइफ शुरू हो गए एक और अफेयर यहां सिर्फ टीचर बनकर नहीं आई यह से पहले सेंटर में स्टूडेंट भी रहे चगी है सर जिस नहराज बेरोज़ार का आपको कॉल आया था मैं वो हूँ जिसका कोई चाहरा नहीं है उसका नाम एड्रस सब फर्स उस सिम से सिर्फ एक ही फोन किया गया था जो आपको आया था और सर वो योगेशपाल इसने में लीड दी थी कि वो कोचिंग क्लास के किसी एक्स्ट्रूइंट से मिला था इसने बताया था कि वेभब नौकरी का लालस दे कर पैसे लेता था नजर रख़े से योगेशपाल पर जिस बेराज़गार की बात कर रहा है उसकता ये खुदी हो जूट पूल कर हमें गुम्रा कर रहा हुआ तो आप ये कहना चाहती है कि आरती ने कुद मेरे बेटे अपने पती को मार डाला देख अभी तरह एसा कुछ सामने तो नहीं आया है कि किस ने किया है आपकी भूवारती ने या किसी और तापको आपकी भूवारती ऐसा कुछ कर सकती है पिशोर, वैभा आपका काफी अच्छ दोस्त था रहा जी सरु हम लोग दूसरे के बहुत करीब थे यह साले कम दोस्त ज्यादा थे पारवती जी आपको क्या लगता है कौन मार सकता है वैभा क्योंकि हमें अभी तक कोई भी खास तुलाग नहीं मिला क्या अरतिका हाथ हो सकत है वैभा कुमरवन है हां सर मुझे पता था वैभा स्टूडेंस को चीट कर रहे थे जोब का प्रॉमिस करके उनसे कैश लेते थे ऐसे एक नरास टूडेंट का होना है थे कोई भी नरास होगा और यह सब तब शुरू हुआ था जब मैने अर्थराइटिस की वज़े से पास साल बात है तो हमने सोचा कि मिलकर क्लास स्टार्ट इंगे उसे एक अच्छा इंस्टिट्यूट बनाएंगे उसके लिए हमने मैनत की सारी कमाई सारी सेविंग सब लगा देगा लेकिन वैभाव ने सब बर्बाद कर दिया वैभाव का मदर आपने किया क्या या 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 क्लास के मताबिक आपके और आपके भाई मोहन के बीच में अचानक से बहुत ज्यादा बाते होने लिगा तो कि पहले नहीं होते हैं सर बेरे भाईया कोचिंग क्लासे में शेयर होल्डर है हर क्लास चुरू करने के लिए अच्छे खासे पैसों की जरूरत होगी है तो बस उ अगर मोहन मेरे भाई है मैं उनसे कभी भी बात कर सकते हैं और अज्ट्राइटीस के वज़े से जो मैंने ब्रेक रही अथा क्लास तो एड्मिनिस्ट्रेटिव मैटर्स में मुझे उनकी हल्प लगती थी अच्छे बताईए अगर वैबब नहीं रहते तो कोचिंग सेंटर पर पूरा-पूरा मालिकान हाख आपका और आपके भाई अब दोनों का ही होगा नहीं है अलो उस्मान बोल रहूंत है आर्टीवी अपके सामने है इस पे एक प्रेमिश्रा नाम के बांजर भेगो ना पहले कुछ बैग्राउंड बोल ये प्रेमिश्रा एकसार पहले तक इ जानती हूं तो इस प्रेमिश्रा को एक साल पहले वैभव ने नौकरी से निकाल दिया था है ना हाँ क्यों पता नहीं वैभव ने बताया था कि प्रेम ने कुछ फ्रॉड किया था नोटिस पीरिट की ज़रत नहीं है अपना रेसिग्नेशन लेटर दो कलिहां बतानी वैभ जी दब भी वैभव ने आपको वज़ा बतानी ज़रूरी नहीं संझी आफ्टरल आप भी तो कोचिंग सेंटर में एड में इंचार थी वैभव ने प्रेम को कई पार जाली साइन करते हुए और चेक से पैसे निकालते हुए पकड़ा था अब यह तो प्रेम मिश्रा ही बत कि सब्सक्राइब यूगिश्पाल पर नज़र रख रहे हैं कि यूगिश्पाली हमें प्रेम मिश्रा तक लेगे करें कि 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 सब उसी दिर मिजे यूगिश्पर शक हुए उचाह देखे आकर यह चीज क्या है दिखो तो सब क्या निकला एक्स सुडेंट नहीं एक सेंप्लोय के साथ मिला जिसे नौकरे से निकाला गया था अभी इस्तीफा दे और निकल यहां से यह प्रेमिश्पर हमारे सामने नहीं आए अब यह बताए कि तुमने इस प्रेमिश्पर को बांसर आर्थी के सामने फेकने के लिए क्लिए क्यों का था ऐसे रेक्शन देखने क्योंकि क्योंकि मुझे युगेश्पर काहनी में 100% जोल देखते हैं सार उसकता है जौप के नाम पर पैसे लेने वाली कहानी पूरी तरह जूटी हो जो में गुम्राह करने के लिए सुनाई गई गई है क्योंकि इस प्रेमिश्पर का नाम सुनके आर्थी घपरा गई थी और प्रे मिश्पर के अंगल तर पहुंच ही नहीं पाएंगे अर्थी बेटा पुलीस आई थी पता नहीं क्यों मुझे लगा कि वो कहना चाहती है कि कि मैंने वैबफ को मरवाया है माँ मैं मानती हूं कि मेरे और वैबफ के बीच सब कुछ ठीक नहीं था लेकिन मेरे अंदर इतनी गिनौनी सोचने कभी जरम नहीं थिया कि मैं मैं वैबफ को मैं वैडन में आप लोको बुलाया है अलो मैं प्लीस आवसीट आपकी चिट पढ़ी मैंने उसमें लिखा था आप कोचिंग क्लासेश के जीएस्टी बरने में कुछ प्रॉब्लम है लेकिन सुरेज जी ने मुझे इस बारे में कुछ नहीं बता लेकिन सुरेज जी आपको कॉल कर रहे थे लेकिन आपको फोन नोट रिच बलान मैं आपको सब सुन्जा देता हूं कि एक सिर्ट एध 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 कहाँ? कोचिंग सेंटर में? तब? सर आपको वैभव जोशी याद है? हाँ वो ये वी कोचिंग सेंटर वाला है? हाँ सर, उसकी वी वी आर्थी जोशी का माडर हो काफ? हाँ? सर कोचिंग लास है, उसके खुद के गया बेन सर वीना का इंसपर पर पहुंच रही है ये आर्थी बेल पर बाहर दी? ये सर, आप मुझ पर ये अलजाम नहीं लगा सकते हाँ मैं मानती हूँ प्रेम के साथ मेरा अफैर था लेकिन ये अफैर मैंने वैभव से बदला लेने के लिए किया था अर्थी जोशी बहुत हो गया बहुत गुमालिय अब खेल खतम हमें पता है कि आपने प्रेम रिशा के साथ मिलकर पिर ये सारी प्लेनिंग की मैंने कोई प्लाइनिंग नहीं कि किसी को नहीं मा रहा है मिली है आ गये है आपके प्रेम तो praeम निशाजी प्रेम से बोलेंगे यह थोड़ा करस्ट कमिश्रन करें सर वैभव कुमारने का प्लान आर्थी काई था है यह जूट बोल रहा है सर मैं जूट नहीं बोल रहा है अर्थी अर्थी सब खतम हो चुका है तुम भी सच माल लो नहीं यह सच नहीं है यह जूट बोल रहा है इसने इसने मारा है वैभव को और अब इल्जाब मुझ को लगा रहा है मेरा इसमें कोई हाथ नहीं कोई अरती जोशी इस तरह चीखने चिलाने से आप गुनेगार से बेगुना ने बन जाएंग और आरती वैभव के मुर्डर में तुम्हारा मोटिफ और हाथ दोनों क्लियर कि सच में आरती वैभव के मौर्डर की मास्टरमांट थी? हम गलत तो नहीं थी? आरती सर किसने मला है میरी बहन को वैभव जोशी के कतल के दो साल बाद 2019 में उसकी पत्नी आरती जोशी का भी कतल हो गया इसने माना आरती को और क्यों? वैभव मडर केस में पुलिस को यकीन था कि आरती प्रेम के साथ मिली हुई थी और दोनों ने मिलकर ही वैभव की किड्नैपिंग और उसके कतल को अंजाम दिया था क्या वाकई में आरती का उसके पती की हत्या में हाथ था? या पिर इस सब के पीछे कोई और था जिसने अपने किसी फाइदे या बदले के लिए वैभव की हत्या करवाई और फिर उसमें आरती को पसा दिया और अब दो साल बाद आरती की भी हत्या करवा दी पैसे लेकर नौकरी दिलवाना क्या ये वज़े हो सकती थी वैभव और आरती के मर्डर की? वैभव का कतल साज़िश और मकसद और फिर दो साल बाद आरती का कतल इस सब के तार आपस में जुड़े हुए थी लेकिन कैसे और क्यूं यह हम आपको दिखाएंगे कल रात 11 बजे इस केस के दूसरे और आखरी भागने जैन